धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये तुष्टिकरण है क्या? धर्मनिरपेक्ष का मतलब है मेरे ख्याल से कि हर धर्म को फलने फूलने का अधिकार। जहां पे हिंदू अल्पसंख्यक हैं, जहां पर हिंदू अल्पसंख्यक मतलब जहां पर 30% तक हिंदू है, 40% हिंदू है, अगर वह हिंदू समाज अपने टोले में सरस्वती माता का पूजा करना चाहता है, दुर्गा माता का पूजा करना चाहता है, और उस मूर्ति को भारत सरकार या बिहार सरकार द्वारा बनाए गए सड़कों पर ले जाके विसर्जन करना चाहते हैं, तो उसको क्यों रोका जाता है? और ये सिद्दीकी साहब जैसे नेता को कभी गए ये कहने के लिए कि इस मूर्ति को भसने दो, सरस्वती पूजा आने वाला है। हर सरस्वती पूजा में आप देखते होंगे कि जगह जगह पर सरस्वती माता की प्रतिमा को तोड़ दिया जाता है। यह धर्मनिरपेक्ष है क्या? आज एक फैशन चल गया है कि आज जो बिहार का शिक्षा मंत्री है, रामचरितमानस के बारे में उनको अपमानित किया जाता है, तरह तरह की बात बोलता है। तो जहां राम है तो सीता के बगैर तो राम अधूरे हैं। अगर अयोध्या में बन रहा है तो वहां तो कहा ही जाएगा, वहां देखते ना सब नारा क्या है, जय जय सिया राम। मखाना का विकास हो, यहाँ के मछुआरों का विकास हो, जो यहाँ का सबसे टेस्टफुल मछली, टेस्टी मछली कहते हैं, बड़ा स्वादिष्ट मछली, अपने मिथिला का स्वादिष्ट मछली है। इस मछली का पूरे देश में इसका लोगों को स्वाद ग्रहण करे। हम चाहते हैं कि मिथिला का पूरा विकास हो।
2024 में लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव को लेकर के जो तमाम पार्टियां हैं वो धरातल पर उतरने का काम कर रही है। चुनाव प्रचार अभी से ही शुरुआत कर दिया गया है और जो तमाम जनता के बीच में भी जो अभी से ही कयास भी लगाए जा रहे हैं और इसी पर आज Madhubani news के खास शो चौपाल में हम चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं विक्रम भगत नागवंशी और आप देख रहे हैं Madhubani news का खास शो चौपाल। और चौपाल कार्यक्रम में हमारे साथ आज मधुबनी के स्थानीय सांसद Dr ashok yadav जी हमारे साथ मौजूद है। सर, इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, कार्यक्रम की शुरुआत हम एक प्रसंग से करना चाहेंगे। एक समय कुछ विगत साल पहले बौरहर चौक पर हरलाखी में आप एक कार्यक्रम कर रहे थे, सरकारी कार्यक्रम था। ताज़ा ताज़ा जदयू और भाजपा का गठबंधन टूटा था। वहां पर उस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए जेडीयू के एमएलए सुधांशु शेखर मौजूद थे, लेकिन अचानक हुआ यूं जो दिल नहीं मिला और नारेबाजी शुरू हो गई। थोड़ा इस प्रसंग को विस्तार में बताया जाए।
देखिए, हम हमेशा कहते हैं कि विकास में राजनीति नहीं होना चाहिए।
प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का उद्घाटन का कार्यक्रम था। प्रधानमंत्री सड़क योजना से सड़क का निर्माण हो गया था और उसका उद्घाटन वहाँ के कहीं के भी स्थानीय सांसद उसका करते हैं, शिलान्यास और उद्घाटन करते हैं, और विधायक भी उस कार्यक्रम में अपेक्षित रहते हैं, उनको भी बुलाया जाता है। तो उद्घाटन का कार्यक्रम था, हम गए उद्घाटन करने के लिए। उस समय हमारा गठबंधन टूट चुका था, नया नया टूटा था। माननीय विधायक भी वहाँ उपस्थित थे। जब हम उद्घाटन करने गए तो अचानक पता लगा कि विधायक जी वहाँ पर आ नहीं रहे, कुछ दूरी पर बैठे हुए थे। मैंने किसी को कहा कि बोलिए माननीय विधायक जी को आ जाए, उद्घाटन का कार्यक्रम शुरू होने वाला है, आके हम लोग अब इसको फीता उटा जो पर्दा है उसको हटा देते हैं। वो आने से इनकार करते। तो बाद में पता चला कि उस पोल पर भारतीय जनता पार्टी का झंडा टंगा हुआ था, वो पहले से टंगा हुआ था। और हर दल के कार्यकर्ताओं का अधिकार है कि अपना झंडा लगाना, कोई आचार संहिता तो लगा नहीं हुआ था। तो मैंने कहा भाई भाजपा का झंडा टंगा है तो उनको कहिए एक अपना भी झंडा टांग लेंगे, उसमें क्या है, इनका भी झंडा रहेगा, भाजपा कोई झंडा रहेगा, जेडीयू का भी झंडा रहेगा, लेकिन विकास में कोई राजनीति नहीं होना चाहिए। लेकिन वो वहाँ के स्थानीय विधायक, माननीय विधायक वहाँ आए नहीं। कार्यक्रम हुआ, उद्घाटन का कार्यक्रम हुआ, फिर वहाँ पर कुछ लोग वहाँ पर नाश्ता वास्ता का कार्यक्रम था, सम्मान का कार्यक्रम था। फिर मैंने उनको संवाद भिजवाया कि कहीं वो तो ख़त्म हो गया, यहाँ तो कोई झंडा नहीं है, अब यहाँ सम्मान का कार्यक्रम है, नाश्ता वास्ता का प्रोग्राम यहाँ है, तो उनको बुला लीजिए। लेकिन वो उस जगह पर आए नहीं। यही उस दिन की घटना है।
ताज़ा ताज़ा दिल टूटा था, यही कहा।
देखिए, हम तो शुरू से कहते हैं विकास के मामले में कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए। कोई भी जनप्रतिनिधि, उनको अगर सेवा करने का अवसर प्राप्त होता है तो पहला काम होता है जनता का सेवा करना और जनता के लिए विकास का काम करना। अगर विकास का कोई काम होता है तो वहाँ पर कोई राजनीति नहीं। बाकी अपना जिनको झंडा के तले अपने मंच पे जो भी राजनीति करनी है वो स्वतंत्र है, राजनीति करें, लेकिन जनता के विकास के नाम पे नो पॉलिटिक्स।
आप जब से होश संभाले शायद तब से आपने एक राजनेता के तौर पे अपने पिता को आपने देखा। बचपन कैसा रहा आपका, जो आप शिक्षा ग्रहण किया, और क्या बचपन से ही आपने राजनीति में आने की सोचा था? कुछ जानकारी पर्सनल।
देखिए, ये मानव स्वभाव है कि जो व्यक्ति बचपन से जिस माहौल में रहता है उस माहौल का प्रभाव तो पड़ता ही है। अगर किसान का बेटा गांव में रहता है तो उसके घर में क्या चर्चा होती है? अब गेहूं का फसल बोने का समय आ गया है, अब इसमें पानी देना है कि नहीं देना है, खेत में हाल है कि नहीं देना है, पानी पटा के जोतना है या वैसे ही जोतना है, इसमें कितना गेहूं लगेगा, खाद का किल्लत है कि क्या है, तरह तरह की बात होती है। बिजनेसमैन के घर में चले जाएंगे तो यही बात होगी, आज कहाँ सा मंदी है, कहाँ डाउन हो गया, कि कैसे भाव चढ़ा, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना घाटा हुआ, इस तरह की बात होती है। स्वाभाविक है कि हम भी राजनीतिक परिवार में पैदा लिए, स्वाभाविक वहाँ एक स्कूल तो वहाँ मिला ही, माहौल का चर्चा हुआ ही। और आपने जैसा कहा है, बिल्कुल इस बात को हम मानते हैं कि मेरा बचपन से ही झुकाव था कि समाज सेवा की तरफ, राजनीति की तरफ और समाज सेवा की तरफ बचपन से ही मेरा स्वभाव था। और उसी दिशा में पढ़ाई लिखाई होते हुए भी हम जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में थे तो हम उस समय कोई राजनीति में सक्रिय तो नहीं थे, लेकिन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के वहाँ हमने सदस्यता ग्रहण की थी और वहाँ थोड़ा बाहर से ही राजनीति में थोड़ा सा इंटरेस्ट भी रखते थे और राजनीतिक समाचार पढ़ना, ये सब देखना, राजनीतिक घटनाक्रम पर नज़र रखना, ये सब तो शुरू से ही मिलता रहा, घर में भी मिलता रहा। और बाकी विशेष लगाव या इंटरेस्ट कहिए शुरू से ही रहा मेरा।
जी बिल्कुल। आप 2019 में पहली बार लोकसभा क्षेत्र से सांसद चुने गए। जब आप संसद गए, भवन गए, तो मिथिला परिधान पहन के गए, वजह क्या थी?
देखिए, हर व्यक्ति को जिस मिट्टी में पैदा लेता है वहाँ को सभ्यता है, वहाँ की जो संस्कृति है, वहाँ की जो भाषा है, उसके प्रति आदमी को प्यार रखना चाहिए। और हम लोग मिथिलावासी हैं और मिथिला में जितने लोग भी रहने वाले हैं, चाहे किसी भी जाति को हो, किसी भी धर्म को, हम सभी के सभी लोग मैथिल हैं। और मिथिला का जो हमारा संस्कृति रहा है, ये धोती पहनना हो कि वो कुर्ता पहनना हो, पाग और चादर हमारे संस्कृति का एक अंग है। तो आप देखे होंगे कि पूरे देश से लोग आए थे पार्लियामेंट में, पूरे देश से लोग आते हैं और अपने अपने प्रदेश या अपने अपने क्षेत्र का बहुत जगह से देखे वो ड्रेस अपना पहन के आए थे। तो हमको भी अच्छा लगा कि हम मिथिला के रहने वाले हैं, धोती है, कुर्ता है, चादर है, पाग है, पहन के गए वहाँ पे और मिथिला का जो परंपरा है उसका भी प्रचार हुआ। और उस समय यहाँ छपा कि नहीं छपा, लेकिन नेशनल अखबार में, कई अंग्रेजी अखबार में भी यह न्यूज़ छपा और अपने बिहार के बाहर से भी लोगों ने फ़ोन किया, दूसरे स्टेट से फ़ोन किया, अपने बिहार के लोग, खासकर मिथिलांचल के लोग, मैथिल समाज के लोग, कि बड नीक लागल अहाँ जे परिधान में जे अहाँ सब शपथ लेलहुँ से बड़ा नीक लागल। लोगों में खुशी होती है, एक आत्मसंतुष्टि मिलती है कि हम जहाँ के जिस मिट्टी के हैं, हम अपनी सभ्यता संस्कृति के वो कहीं भी कोई गर्व से वहाँ पर कहते हैं कि नहीं हम हैं इस सभ्यता और संस्कृति के।
आपका कार्यकाल 2024 में समाप्त हो रहा है। आप एक सांसद के तौर पर अपने आप को कैसे स्थापित कर पाए और किन किन चुनौतियों का भी सामना करना पड़ा आपको?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जब से हम सांसद बने तो पूरे देश में एक कोरोना का प्रकोप आ गया, पूरे देश नहीं पूरे विश्व में आ गया। और कोरोना काल में जो जनता से संबंधित विकास का काम होना चाहिए था थोड़ा बाधित भी हुआ। हाँ, लेकिन एक सांसद के नाते और एक समाज सेवी के नाते जो कोरोना काल में जो हो पाया, उस कोरोना काल में सेवा भाव से हम भी काम किए और भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ताओं ने भी काम किया। और बाकी तो चुनौती है सिर्फ बिहार के लिए, तो बिहार का विकास चुनौती है और बिहार में सबसे मिथिला का चुनौती है, क्योंकि मिथिला में ना इंडस्ट्री है, यहाँ बाढ़ के समय में बाढ़, सुखाड़ के समय में सुखाड़। तो सबसे बड़ी चुनौती है कि मिथिला का विकास कैसे किया जाए। लेकिन विडंबना ये है कि जो भी बिहार में सरकार बनी सिर्फ वायदे करते रहे। नीतीश जी भी जब सत्ता में आए तो बार बार कहते रहे कि मिथिला के विकास के बगैर बिहार का विकास संभव नहीं है, लेकिन हो नहीं पाया। यहाँ के लोगों का पलायन हो रहा है, यहाँ के युवाओं में एक ऊर्जा भी है और टैलेंट भी है, लेकिन इस ऊर्जा और उस टैलेंट का शोषण हो रहा है, बाहर जाके इसका शोषण हो रहा है। लेकिन फिर भी केंद्र सरकार के द्वारा जैसे मखाना का ब्रांडिंग हो, मखाना के क्षेत्र में 10,000 करोड़ रुपया का जो यहाँ मिला, और भी विभिन्न क्षेत्रों में जितना, जैसे सड़क के मामले में हो, बिजली के मामले में हो, केंद्र सरकार का एक सीमित दायरा है जो कर सकती है, बाकी स्टेट गवर्नमेंट को करना है। तो जो जब तक बिहार में सरकार हम लोगों की नहीं बन पाएगी, जब तक डबल इंजन की सरकार नहीं बन पाएगी, हमको लगता है कि मिथिला का विकास अधूरा रहेगा।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बीपीएससी के तहत जो नियुक्ति पत्र बांट रहे, 1,20,000 नियुक्ति पत्र बांटे हैं, गांधी मैदान में भव्य समारोह हुआ था, इसको आप किस नज़र से देख रहे हैं?
देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि बिहार में ये तो नीतीश कुमार जी बिहार के युवाओं के साथ उन्होंने छलवा किया है।
शायद बीपीएससी में यूपी के लोग भी इसमें बहुत बड़ी मात्रा में शामिल हुए थे और उत्तीर्ण भी हुए थे। और आप देखेंगे, आंकड़ा देखेंगे कि आप यूपीएससी का रिजल्ट आप देख लें, यूपीएससी के रिजल्ट में भारी मात्रा में बिहार के लड़के यूपीएससी कंप्लीट करते हैं। हमारे बिहार में प्रतिभा भी है और नौजवान भी है, लेकिन दूसरे स्टेट को यहाँ पर निमंत्रण देना शिक्षक में हमको लगता है कहीं से उचित है। यहाँ बिहारियों को भी उसमें रहना चाहिए था, अपने स्टेट के लोगों को लिए देना चाहिए था और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, अपने राज्य के लोगों को उसमें नौकरी मिलती, शिक्षक बहाली में जाते, उनका आर्थिक स्थिति ठीक होती, सब कुछ ठीक होता। तो मुझे लगता है कि इस चीज़ में थोड़ा सा नीतीश कुमार को यहाँ पे थोड़ा सा सोचने की आवश्यकता है।
लाख कोशिशों के बाद बिहार का जो स्वास्थ्य व्यवस्था है वो सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। यह सच्चाई है कि जो भी एपीएससी पंचायत स्तर पर है वो कभी खुलता नहीं है और लोग प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर के, प्राइवेट अस्पताल में जाकर के शोषण का शिकार हो रहे हैं। क्या कहेंगे इस पर?
बिहार सरकार को इन सब चीज़ों से मतलब है क्या? स्वास्थ्य की है क्या? हर चीज़ में बिहार सरकार नीचे है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में आप एक चीज़ बताइए कि पूरे देश में बिहार एक ऐसा स्टेट है जहां डबल एम्स मिला, दो दो एम्स मिला। कब मिला? 2015 में, जब आदरणीय नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री बने तो दूसरा एम्स बिहार को उन्होंने दिया। मुख्यमंत्री कौन है बिहार के? नीतीश कुमार जी। और 15 में जहां जहां जिस जिस स्टेट में एम्स दिया गया उन स्टेट में लगभग 7 स्टेट में एम्स बन के तैयार है और वहां मरीजों का इलाज चल रहा है। और आप देख रहे हैं कि 15 से लटकाते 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 अब कहां तक बिहार सरकार स्थिति कर दी है। बिहार सरकार के पास अभी तक ये स्थिति में नहीं है कि एम्स बनाने लायक जमीन उपलब्ध करा दे। हम तो कहते हैं कि आप जमीन दे दो एम्स बनने लायक, समतल जमीन दे दो, एम्स बनने लायक दे दो, वहां जारी सारी सुविधा हो बना दो। भारत सरकार 1250 करोड़ रुपया दे चुकी है एम्स बनाने के लिए। जिस दिन आप जमीन दे दोगे दूसरे दिन भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी आके एम्स का शिलान्यास कर
मुख्यमंत्री जी तो कह रहे हैं कि भारत सरकार का मंशा ही साफ नहीं है।
दें। एक बात हमको बताइए, एम्स कहाँ बनेगा? जमीन में बनेगा या आसमान में बनेगा?
अगर आपका, हम जमीन पर नहीं जाना चाह रहे, कहाँ बने वो बिहार सरकार तय करे, हम इस पर जोर नहीं देंगे। लेकिन DMCH में 81 एकड़ स्थानांतरण कर दिया, डायरेक्टर बहाल हो गया, मिट्टी का भराई हो गया। कौन सी परिस्थिति आ गई कि एक मिनट में आप जो समाधान यात्रा पर आए थे, ये समाधान यात्रा दरभंगा मिथिलांचल के लिए व्यवधान यात्रा बन गया। और उसी समय उन्होंने घोषणा कर दिया कि जिस स्थल के बारे में कह रहे एम्स बनेगा, हम उस स्थल का विरोध नहीं कर रहे हैं, आखिर वहां से कैंसिल क्यों किया गया? सवाल यही है, आपके मनसा पर प्रश्न लगता है। दूसरी बात, आपने जो जगह दिया है वहां पर आप लोग कभी गए हैं क्या? हम आप लोग भी कहते हैं एक बार जाके थोड़ा सा निरीक्षण कर लीजिए। 25-30 फीट भराना है, ठीक है, चलिए बिहार सरकार का आपने भरा के दे दे, भैया भरा के तो दे दो, अब भरा के जमीन दे दो, एम्स बनवा लो, पैसा ले लो। आज जो 1200 1250 करोड़ रुपया मिला, और बिहार सरकार के लटकाने भटकाने और अटकाने के कारण आप जानते हैं एम्स का प्रोजेक्ट कब कितना तक जाएगा। अब जो एम्स बनना शुरू होगा वो 2000 करोड़ से ऊपर का चला जाएगा। और एम्स जो बन रहा है ये 100 साल के भविष्य के लेके बन रहा है। और एम्स को आप जितना फुलफिल अगर जमीन नहीं देंगे तो फुल एम्स बनेगा नहीं। उसमें बहुत सारा, एम्स का मतलब है उसमें शोध होता है, रिसर्च होता है, बहुत सारे चीज़ का बीमारी का इलाज होगा उसमें। नए नए अभी आप दिल्ली में देखते होंगे एम्स बना, अभी भी भवन बन ही रहा है, अभी तक बन रहा है दिल्ली में भवन। तो उसके लिए ज़मीन चाहिए, आप कहीं भी ज़मीन दे दो। बिहार सरकार से हम कहते हैं कि जहां मन है दरभंगा में आप जमीन दे दो, भरा के दे दो, वहां पर कनेक्टिविटी आप दे दो, जाने का रास्ता दे दो, भारत सरकार तैयार है एम्स बनाने के लिए, उसका शिलान्यास करने के लिए तैयार है।
आते हैं उद्योग पर। मधुबनी के मंत्री जी भी हैं उद्योग विभाग के बिहार सरकार में, बावजूद यहाँ 3-4 ऐसे चीनी मिल है जिसके बारे में आज तक सोचा नहीं गया है। क्या संभावना है हमारे मधुबनी में उद्योग को लेकर के?
देखिए, उद्योग के बारे में जो आप कहेंगे, सबसे पहली बात कि नीतीश जी अभी श्रीमान लालू जी के साथ हैं। अब जब श्रीमान लालू प्रसाद जी सत्ता में आए तो दरभंगा मधुबनी के जो महत्वपूर्ण 2-3 उद्योग थे वो बंद हो गए। लोहट चीनी मिल बंद हो गया, सकरी चीनी मिल बंद हो गया, रैयाम चीनी मिल बंद हो गया और दरभंगा का अशोक पेपर मिल बंद हो गया और पंडौल का सूता फैक्ट्री स्पिनिंग मिल बंद हो गया। ये 5 फैक्ट्री ये दरभंगा मधुबनी में था जिसमें सैकड़ों लोगों को रोजगार मिला हुआ था। लालू जी के आते ही ये समाप्त हो गया।
आज जब नीतीश जी आए तो नीतीश जी एक पॉलिसी बनाए कि स्टेट गवर्नमेंट अपने संसाधन से इंडस्ट्री खड़ा नहीं करेगी, हम दूसरे लोगों को बुलाएंगे। जिसी क्रम में आपने देखा होगा कि रैयाम चीनी मिल का नीलामी हो गया, टुकड़ा टुकड़ा बिक गया, लेकिन वहां पर उद्योग स्थापित नहीं हुआ। सकरी चीनी मिल का भी नीलाम हो गया था। लोहट में भी आप अभी देख रहे होंगे सब कुछ निकल के चला गया है, निकल के चला गया है, स्क्रैप वहां से बिक गया है।
स्क्रैप की चोरी हो रही है,
बिहार सरकार जब से, ये कितने वर्ष हो गए लालू जी या नीतीश के, 30 वर्ष से तो ऊपर हो गया, 32-33 वर्ष हो गए, लेकिन उद्योग के क्षेत्र में कोई काम नहीं हुआ, न लालू जी के ज़माने में हुआ और न नीतीश जी के ज़माने में हुआ।
इथेनॉल का फैक्ट्री तो लगा है।
लेकिन बड़े दिनों के बाद जब भारतीय जनता पार्टी के पास उद्योग मंत्रालय आया, हम सत्ता में भी रहे, गठबंधन के सरकार में भी रहे, तो हमारे पास उद्योग मंत्रालय नहीं था। जब 2020 में हमारी सरकार बनी तो उद्योग मंत्रालय हमारे पास आया और उसके मंत्री बने सैयद शाहनवाज हुसैन जी। और वो सैयद शाहनवाज हुसैन जी इथेनॉल का पॉलिसी, लेदर पॉलिसी और विभिन्न प्रकार के वो पॉलिसी लाना शुरू की बिहार में, और बिजनेसमैन का सबमिट करना शुरू किए, दिल्ली में भी, बिहार में भी, और सब जगह से बिजनेसमैन को आमंत्रित करने लगे कि आप बिहार में आओ। इथेनॉल पॉलिसी किसका लाया हुआ है? ये भारतीय जनता पार्टी के मंत्री का लाया हुआ है। और जितना भी इथेनॉल जगह जगह देख रहे खुला बिहार में, वो सैयद शाहनवाज हुसैन जी के प्रयास के कारण हुआ। ये लोहट में भी आप देख रहे हैं, हम भी गए थे उसमें, हमको भी बुलाया गया था, भूमि पूजन में गए थे। कितनी धीमी काम है, कई लोग आए चले गए। शाहनवाज जी कई लोगों को लाए, व्यक्तिगत जिन लोगों को लाए हमसे बात हुई, हमसे बात होती थी, बात करवाते थे कि ये फैक्ट्री लगाने जाएगा, लेकिन सरकार चली गई। अब लोहट परिसर में लग रहा है ना, कितने दिन हो गए, हमको तो लगता है कि कितना एक आध साल से ऊपर होगा, ज़्यादा हो गया कि हम लोग भूमि पूजन करने गए थे। अभी क्या स्थिति सो आप लोग देख के बताइए, बहुत धीमी गति काम चल रही है। और जानते हैं इथेनॉल का फैक्ट्री बिहार में लगने से, खासकर अपना मिथिलांचल में अगर इथेनॉल का फैक्ट्री लग जाए जगह जगह, तो यहाँ का किसान खुशहाल हो जाएगा। मक्का का रेट जहाँ जहाँ लग गया है, किशनगंज साइड में जहाँ जहाँ लगा, आप देखिए कि मक्का का रेट बूम कर गया है। अगर यहाँ भी लग जाता इथेनॉल का फैक्ट्री तो देखते यहाँ के किसान मक्का के खेती करने लगता, किसान खुशहाल हो जाते। लेकिन इस सरकार को कोई मतलब नहीं है, न इंडस्ट्री से मतलब है, आप तो स्वास्थ्य कह रहे हैं, न शिक्षा से मतलब है, न स्वास्थ्य से मतलब है, किसी चीज़ से मतलब नहीं है। सिर्फ और सिर्फ सत्ता में कैसे बने रहे, इन्हीं चीज़ से उनको मतलब।
भाजपा का एक मुद्दा रहा हमेशा से राम मंदिर निर्माण। राम मंदिर अब अंतिम स्थिति में है, वो बन के तैयार भी हो जाएगा। सीता मंदिर का निर्माण कब होगा? हमारे जो फुलहर में है, आपके हरलाखी में फुलहर फुलवारी है, विश्वामित्र स्थान है, कल्याणेश्वर है, इन सभी का अगर समुचित विकास हो जाए तो निश्चित ही जो पर्यटक है वो यहाँ पहुँचेंगे और रोजगार से लोग जुड़ पाएगा। यहाँ
वैसे तो हमको जहाँ तक जानकारी है सीता मैया का तो भव्य सीतामढ़ी में तो हो ही रहा है, पुराना धाम में सीता माँ का वहाँ पर तो पूरा भव्य वहाँ पर हो ही रहा है, वहाँ के साथ मंदिर भी निर्माण हो रहा है, जहाँ तक है वहाँ हो रहा है।
स्वीकृति मिली।
और भगवान राम का भव्य मंदिर निर्माण हो रहा है। उस समय से हम तो शुरू से कहते रहे भारतीय जनता पार्टी कि वहाँ पर भव्य राम मंदिर का निर्माण हो, वहाँ हो रहा है। तो जहाँ राम है तो सीता के बगैर तो राम अधूरे हैं। अगर अयोध्या में बन रहा है तो वहाँ तो कहा ही जाएगा, वहाँ देखते ना सब नारा क्या है, जय जय श्री सिया राम। और सीतामढ़ी में बन ही रहा है और हम लोग यहाँ कहाँ संतुष्ट होने वाले हैं। हम तो चाहते हैं कि अब अयोध्या में भव्य राम मंदिर का तो निर्माण हो ही गया और 22 जनवरी को शायद वहाँ उसका उद्घाटन होने वाला है। और काशी में भी काशी कॉरिडोर का निर्माण हो ही गया, ज्ञानवापी का कोर्ट में चल ही रहा है। अब हम लोग तो चाहते हैं कि एक मथुरा में भगवान कृष्ण का भी वहाँ एक भव्य मंदिर का निर्माण हो जाए और वहाँ का जो विवाद है उस विवाद को भी निपटाया जाए और वहाँ भी एक भव्य भगवान श्री कृष्ण के मंदिर का निर्माण कराया जाए।
हमारे पड़ोसी राष्ट्र नेपाल के महेंद्र नगर में एक कूट की फैक्ट्री है जिसका अपशिष्ट धौस नदी के माध्यम से हमारे भारत में प्रवेश करता है और उस नदी में किसानों की जो मवेशी है, बहुत सारे प्रकार का जो काम है उस नदी के माध्यम से होता है। पानी पटवन का काम आता है, लेकिन पानी पूरी तरह से काला है और उससे हानि हो रहा है।
हाँ, वो मेरी जानकारी में है, शायद आप ही लोग पेपर में भी शायद एक बार लिखे थे, आप ही लिखे थे, कौन लिखा था, पूरा विस्तृत रूप से आया था, अखबार में आया था।
कई बार
वो महेंद्र नगर में कूट का फैक्ट्री, क्या फैक्ट्री है, और वहाँ से पानी जो निकलता है, सही आपने कहा कि विषैला पानी है, बिल्कुल काला पानी आ जाता है। अगर मवेशी को भी पानी पिलाने लायक नहीं है, अगर कोई नहाने जाए तो उसको तरह तरह के चर्म रोग हो जाता है। तो एक बार इस विषय को लेके हम पार्लियामेंट में उठाए भी थे और पता नहीं मेरे उठाने के कारण या वो फैक्ट्री में कुछ होने के कारण हमको नहीं मालूम है, लेकिन कुछ दिनों तक बंद था, वो साफ पानी आ रहा। लेकिन फिर हम भी जाते आते रहते हैं तो काफ़ी उसका लंबा क्षेत्र है, क्योटी की तरफ से वो निकलता है, काफ़ी लंबा वो नदी है, तो उसमें देखते हैं कि फिर से काला पानी आने लग गया। और आज ही कुछ लोग हमको बता रहे थे कि शायद नेपाल में वो नाला का पानी भी शायद उसमें छोड़ रहा है, तो इसकी हम जानकारी इकट्ठा ले रहे हैं, फिर हम विदेश मंत्रालय को लिखेंगे। लेकिन सबको अभी पता है कि थोड़ा सा भारत और नेपाल का संबंध क्या है, हम सभी को जानकारी है, लेकिन यह बात मेरे संज्ञान में है। फिर हम इस मुद्दा को ले जाके उचित जगह पर इस चीज़ को हम रखेंगे।
जिले में कई ऐसे संगठन हैं जो मिथिला राज्य की मांग कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर, क्या यह उचित है?
हम चाहते हैं कि मिथिला का संपूर्ण विकास हो, मिथिला में उद्योग धंधे का निर्माण हो, उद्योग धंधे लगे, यहाँ पर्यटक स्थल का विकास हो, ताकि दूसरे स्टेट से भी, दूसरे देश से लोग भी यहाँ आवे। यहाँ के युवाओं में जो ऊर्जा है, यहाँ के युवाओं में जो प्रतिभा है, उस प्रतिभा का सही सम्मान हो, यहाँ के युवाओं को सही अवसर मिले, उनको अपने विकास के लिए मिले। यहाँ के किसानों को हर खेत में पानी, यहाँ के किसान को सही मुआवजा मिले, उनके उपज का फसल का मुआवजा मिले। यहाँ के जो हमारे यहाँ मखाना है और ख़ासकर मछली का जो है, ये मखाना का जो नरेंद्र मोदी जी वर्ल्ड स्तर पर इसका ब्रांडिंग भी कर रहे हैं। और इसमें आप अभी देखेंगे कि जैसे यहाँ हवाई जहाज़ दरभंगा में एयरपोर्ट हो गया है, कार्गो आप चलने दीजिए, मिथिला से मखाना का अब बाहर के देशों में या बाहर प्रदेशों में सप्लाई होगा, अभी भी हो रहा है। इन चीज़ों को आप मखाना का विकास हो, यहाँ के मछुआरों का विकास हो, जो यहाँ का सबसे टेस्टफुल मछली, टेस्टी मछली कहते हैं, बड़ा स्वादिष्ट मछली, अपने मिथिला का स्वादिष्ट मछली है। इस मछली का पूरे देश में इसका लोगों को स्वाद ग्रहण करे। हम चाहते हैं कि मिथिला का पूरा विकास हो, बस यही हमारा कहना है।
वर्ष 1974 में तत्कालिक रेल मंत्री ललित नारायण मिश्र ने मधुबनी बेनीपट्टी रेल मार्ग की बात कही थी, वो ठंडे बस्ते में है। इस पर आपका क्या पहल रहा?
कांग्रेस के शासन की बात छोड़ दीजिए, हम किसी विशेष व्यक्ति पर टिप्पणी नहीं करते हैं। हम कह रहे हैं कि ये कोसी के उस पार जाना, वो जो भपटिया पुल टूट गया था 1934 के भूकंप में, कहां थे ये कांग्रेसी? गुलाम भारत में टूटा था और इतने दिनों तक कांग्रेस का शासन रहा पूरे भारत सहित, और मिथिलांचल जो था से कांग्रेस का एक गढ़ था, क्यों नहीं बन पाया? उस सपना को अगर किसी ने साकार किया तो एनडीए के सरकार और श्रीमान अटल बिहारी वाजपेयी ने साकार किया। रेल का वहां बना, किसने सपना साकार किया? आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने सपना साकार किया है। तो कांग्रेस के जमाने में बहुत सारी घोषणा है, निकाल के लिए आइएगा। ये राजद के जमाने में बहुत सारे घोषणा है। लालू जी का घोषणा देख लीजिए, बहुत जगह शिलान्यास कर दिए हैं, कई जगह शिलान्यास किए हुए हैं। क्या हुआ? बजट में पैसा मिला क्या?
लालू जी के हटने के बाद भी 5 साल तक एनडीए यूपीए की सरकार रही, पैसा मिला क्या? नहीं मिला है। आपको मैं आज आपके मंच से कह रहा हूं कि 2024 में नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनने दीजिए। अगले पंचवर्षीय योजना में, अगले पंचवर्षीय में रेल संबंधी अधिकांश समस्याएं दूर हो जाएगी। और जहां तक इस रेल की बात कर रहे हैं, मैंने भी इस चीज को पार्लियामेंट में उठाया था पुपरी रेल के लिए, और इसमें हम लगे हुए हैं। और आपके इस चैनल के माध्यम से मंच पर कह रहे हैं कि अगले पंचवर्षीय योजना में इस काम को भी पूरा नरेंद्र मोदी की सरकार करेगी।
भाजपा नफरत की राजनीति करती है, महंगाई, बेरोजगारी, ये मुद्दा उनसे हट गया है, ये आपके जो विपक्ष के लोग हैं वो कह रहे हैं।
जैसे नफरत की राजनीति,
हमेशा हर जगह सिद्दीकी जी बोले हैं, कई जगह
जैसे क्या उदाहरण दीजिए नफरत।
ऐसे ही बोल रहे हैं कि भाजपा नफरत की राजनीति कर रही है। खुल के तो नहीं बोल रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि भाजपा नफरत की राजनीति, समाज में नफरत फैलाने का काम।
एक बात बताइए, ये धर्मनिरपेक्ष क्या है? जानते हैं ना, भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़ा गया? श्रीमती इंदिरा गांधी ने जोड़ा था। ये जिस समय बाबा भीमराव अंबेडकर संविधान बनाए थे उस समय धर्मनिरपेक्ष नहीं जुड़ा हुआ था, पता है, होना चाहिए, सब लोगों को पता है। क्या है धर्मनिरपेक्ष? धर्मनिरपेक्ष का मतलब ये तुष्टिकरण है क्या? धर्मनिरपेक्ष का मतलब है मेरे ख्याल से कि हर धर्म को फलने फूलने का अधिकार है, हर धर्म के लोगों को अपने पद्धति से पूजा पाठ करने का अधिकार है, अपनी बात को, धार्मिक बात को हर मंच से कहीं से भी उनको रखने की स्वतंत्रता है। क्या भारत में है क्या? आप चलिए मेरे साथ चलिए, जहां पे हिंदू अल्पसंख्यक हैं, जहां पर हिंदू अल्पसंख्यक मतलब जहां पर 30% तक हिंदू है, 40% हिंदू है, अगर वह हिंदू समाज अपने टोले में सरस्वती माता का पूजा करना चाहता है, दुर्गा माता का पूजा करना चाहता है, और उस मूर्ति को भारत सरकार या बिहार सरकार द्वारा बनाए गए सड़कों पर ले जाके विसर्जन करना चाहते हैं, तो उसको क्यों रोका जाता है? क्या यह धर्मनिरपेक्ष है? और ये सिद्दीकी साहब जैसे नेता को कभी गए ये कहने के लिए कि इस मूर्ति को भसने दो, सरस्वती पूजा आने वाला है? हर सरस्वती पूजा में आप देखते होंगे कि जगह जगह पर सरस्वती माता की प्रतिमा को तोड़ दिया जाता है। यह धर्मनिरपेक्ष है क्या?
आज एक फैशन चल गया है कि आज जो बिहार का शिक्षा मंत्री है, रामचरितमानस के बारे में उनको अपमानित किया जाता है, तरह तरह की बात बोलता है। अभी अभी एक राष्ट्रीय जनता दल का विधायक मां दुर्गा के बारे में किस शब्द का प्रयोग किया है? यही धर्मनिरपेक्ष है क्या कि हिंदू के देवी देवताओं के उनके जो पवित्र ग्रंथ है उसके बारे में अपमानजनक शब्द को है क्या? और धर्मनिरपेक्ष यही है कि एक वर्ग के समाज को तुष्टिकरण की राजनीति करे। हम कहते हैं अगर हिम्मत है, अगर धर्मनिरपेक्ष की बात करते हो तो जो व्यक्ति रामचरितमानस पर उंगली उठाता है, गीता पर उंगली उठाता है, मां दुर्गा पर उठाता है उंगली, मां सरस्वती पर उंगली उठाता है, हिम्मत है तो एक शब्द इस्लाम के बारे में खिलाफ बोल के दिखा दो। नहीं बोलेगा, क्योंकि उसमें कहेंगे सर धड़ से अलग की बात हो जाएगी। यह कट्टरपंथी नहीं है क्या? कोई बोल सकता है क्या ईसाई के बारे में? कोई बोल सकता है क्या? हिंदुस्तान में धर्मनिरपेक्ष का मतलब है तुष्टिकरण की राजनीति करो, हिंदुओं को गाली दो और वोट बैंक की राजनीति करो। आपने सिद्दीकी साहब की चर्चा किया। सिद्दीकी साहब एक सामान्य घर में पैदा हुए थे और इसी भारत के संविधान ने उनको एमएलए बनाया, मंत्री बनाया और इसी भारत के संविधान के तहत वो आज हिंदुस्तान में अमन चैन से रह रहे हैं। क्या हो गया भारत में? जो कह रहे हैं क्या भारत में रहने का मन नहीं कर रहा है? कह रहे कि अपने बेटा बेटी को हम कह दिए कि विदेश रह जाओ, वहीं रोजगार खोज लो। क्या हो रहा है भारत में? भारत में यही हो रहा है कि यहां से धारा 370 को हटा दिया गया है। भारत में यही हो रहा है कि आतंकवादियों को चुन चुन के मारा जा रहा है। अब भारत में यही हो रहा है कि कश्मीर में जो आतंकवादी थे अब सामने नहीं आ रहा है, हमारे सैनिकों पर अब पत्थर नहीं बरसाया जा रहा है। अब भारत में यही हो रहा है कि अब भारत विकास कर रहा है। अब भारत में यही हो रहा है कि आपने एशियाई गेम में देखा होगा कि 100 से ऊपर हम मेडल ले आए हैं। अब भारत का विस्तार हो रहा है, भारत की पूजा हो रही है। नरेंद्र मोदी जी जाते हैं तो नरेंद्र मोदी जी का अब देखते हैं कि विदेश में कई राष्ट्राध्यक्ष लोग उनका पैर छूते हैं। अब भारत यही हो रहा है कि भारत अब स्वाभिमानी भारत बन रहा है। भारत में यही हो रहा है कि राम मंदिर बन रहा है तो लोगों को कष्ट हो रहा है, कष्ट हो रहा है, राम मंदिर बनना है तो कष्ट हो रहा है।
सब जगह जो ये सब हो रहा है तो लोगों को कष्ट हो रहा है। हम कह रहे हैं कि अगर धर्मनिरपेक्ष की बात करते हो तो अगर हिंदू कोई मुसलमान पे अगर रोड़ा उठाता है तो वह भी गलत है। अगर मुसलमान भी कोई रोड़ा उठाता है तो मुसलमान नेताओं को कहना है कि आपको हिम्मत है तो जाकर उसको रोको, अगर हिम्मत है एक बार उसके विरोध में बोल के देखो। नहीं बोलेगा, बोलेगा नहीं। लेकिन दुर्गा पूजा में सुने हैं कि आके जा जा के दुर्गा पूजा में पंडाल में जाकर बैठ बैठ के वोट राजनीति के लिए, वोट के लिए जाते हो। हम कह रहे हैं कि कहीं भी जाओ, अभी सरस्वती पूजा आने वाला है, चाहे सिद्दीकी साहब हो कि शकील साहब हो कि फातमी साहब हो, उनको हम चुनौती देते हैं कि जाओ ऐसे भी बात जगह पर जहां पर इन लोगों की मूर्ति नहीं निकल, देवी देवताओं को मूर्ति नहीं निकाला जाता है, हम कहते हैं कि जाओ आगे आगे जाके मूर्ति को विसर्जन कराओ, शांतिपूर्वक विसर्जन कराओ, तब हम सोच समझेंगे कि आप धर्मनिरपेक्ष नेता हो। लेकिन ऐसा नहीं करने वाले हैं। हम बात करते हैं हिंदू और मुसलमान सबका साथ सबका विकास, तो हम हो गए उग्रवादी हो गए, हम सांप्रदायिक हो गए। हम छोटा सा उदाहरण दे रहे हैं कि आज नरेंद्र मोदी जी उज्ज्वला गैस योजना, आप लिस्ट निकाल के देख ले, आप चले जाए, आप केवटी में चले जाए, आप बिस्फी में चले जाए, जहां मुसलमानों की संख्या अधिक है, आप लिस्ट निकाल के देख ले, सबसे ज्यादा अगर किसी के घरों में गैस चूल्हा जल रहा है, मिला है, मुसलमानों को मिला है। हम वहां पर जात पात धर्म हम नहीं देखे हैं। या 80 करोड़ लोगों को खाद्यान्न मिल रहा है, मुफ्त में अनाज मिल रहा है, तो लिस्ट जाके देखे कि मुसलमानों को जितनी आबादी है उतना मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। या टीका लगा है, क्या हम मुसलमानों को अलग कर दिए हैं क्या? क्या हम जात और धर्म के नाम पर दिए हैं क्या? सबको समान रूप से विकास दे रहे हैं। कोई भी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो भी विकास का काम आया है, हम कहीं जात और धर्म देखते हैं क्या? हम तो सबके लिए कर रहे हैं, सबके विकास के लिए कर रहे हैं, सबके साथ के नारा हम देते हैं। तो अब इन लोगों का चूंकि जनता जागरूक हो चुकी है, अब इन लोगों का दाल नहीं गलने वाला है। बड़का भाषण दे लिए पहले जात पात ये वो हिंदू मुस्लिम करके अब थक गए हैं। तो ये लोग थके हुए आदमी हैं, हारे हुए आदमी हैं। अब ये लोग निराश का भाव उन्हें भर गया है। ये लोगों का अब आगे चलने तलने वाला नहीं है। अब आने वाले समय में ऐसे नेताओं को, चाहे अब्दुल बारी सिद्दीकी हो कि शकील अहमद हो कि अली अशरफ फातमी हो, मिथिलांचल से ये लोग उखड़ चुके हैं। और आने वाले समय में देखिएगा इन लोगों को पूछने वाला कोई नहीं मिलेगा, इस तरह से कट्टरवादी राजनीति करने वाले को, जिस तरह से ये लोग कर रहे हैं।
मधुबनी में प्रशांत किशोर जी लगातार कैंप किए हुए हैं। वो बीजेपी को भी गलत बता रहे हैं और इंडिया गठबंधन को भी गलत बता रहे हैं। वो कह रहे हैं कि दोनों ने बिहार को बर्बाद किया है। क्या लग रहा है कि प्रशांत किशोर जी के यात्रा पर कुछ से कुछ असर पड़ेगा मधुबनी में?
देखिए, प्रशांत किशोर जी के बारे में हम क्या कहेंगे, सभी लोगों को अपना राजनीति करने का अधिकार है। प्रशांत किशोर जी भी अपना पदयात्रा कर रहे हैं। सुने हैं कि मधुबनी में भी शायद एक देखा हुआ था, बैनर लगा हुआ था कि आने वाले हैं कि आ गए,
अभी है घूम रहे हैं।
घूम रहे हैं, मधुबनी में घूम रहे हैं। उनका काम है अपना, वो भी अपना काम करे, जनता के बीच में जाए, जनता के बीच में अपने चीज़ को रखें। सुना है कि शायद पॉलिटिकल पार्टी बना लिए हैं या चुनाव लड़ने वाले हैं या लड़ेंगे, तो उस पर मुझे कुछ नहीं कहना है। लेकिन हमें सिर्फ इतना ही कहना है कि अगर कोई भी व्यक्ति, प्रशांत किशोर जी हो या कोई भी व्यक्ति हो, अगर लोग कहता है कि भाजपा कुछ नहीं किया है, तो उनको थोड़ा सा आत्ममंथन करना चाहिए और देखना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि बिहार में अकेले भारतीय जनता पार्टी की सरकार आज तक बनी नहीं। जिस दिन हमारी सरकार बन जाएगी, जो जो मुद्दा हम उठा रहे हैं उन उन मुद्दों का भारतीय जनता पार्टी की सरकार उसका निदान करेगी।
जातीय गणना को कैसे मानते हैं आप? उसमें एक आया है कि लोहार जाति जो अनुसूचित जाति में था उसे वहां से हटा दिया गया है और ये लोग शायद आपसे भी मिले थे, क्या कहेंगे?
देखिए, जातीय जनगणना जो बिहार में हुआ है, भारतीय जनता पार्टी का भी समर्थन था, हमको इसका विरोध नहीं किए थे। विधानसभा में जब ये प्रस्ताव आया था तो भारतीय जनता पार्टी ने भी सपोर्ट किया था। जातीय गणना हुआ, ठीक है, बिहार सरकार कराए, इस पर हम कोई टिक्का टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं। लेकिन एक बात तो मेरे मन में आती है कि जो जातीय जनगणना में जो संख्या आई है, हम यादव समाज की बात करते हैं, तो यादव समाज तो पहले से भी कह रहा था कि हम 14% है, कोई 15% कह रहा था, कोई 16% कह रहा था, लेकिन इतना तो यादव समाज जानता था कि 14% है। और इतना तो सभी लोग जानते हैं, नीतीश बाबू भी जानते हैं, लालू जी भी जानते हैं कि पूरे बिहार में, पूरे देश की अभी नहीं कर रहे, पूरे बिहार में संख्या किसकी ज्यादा है? संख्या किसी की ज्यादा है तो पिछड़े, अति पिछड़े और दलितों की संख्या ज्यादा है। सबको पता है कि उच्च वर्ग की संख्या कितना है, मुसलमानों की संख्या कितना है।
पिछड़ों की संख्या तो पहले से ज्यादा है। अगर दलित को लगा दीजिए, पिछड़ों को लगा दीजिए, अति पिछड़ों को सबको जोड़ दीजिए तो सबसे अधिक संख्या है। ये लालू जी नीतीश बाबू से पूछना चाहते हैं कि आप 32 वर्षों में इन पिछड़ों के लिए आपने क्या किया? आप जो अभी कह रहे हैं कि जातीय जनगणना से हमको विकास करने में सुविधा होगा, अरे भाई पहले से यह ज्यादा है। यह अंधा व्यक्ति भी कह सकता है कि पिछड़ों दलितों की संख्या ज्यादा है। आप उसके लिए क्या किए 32 वर्षों में? या आप नया करने क्या जा रहे हैं, ये तो बता दो। आप नया करने क्या जा रहे हो ये तो बता दो। ये कुछ नहीं है। हमने पहले भी कहा कि जातीय जनगणना को हमने समर्थन किया था, लेकिन ये लालू जी नीतीश जी का मकसद यही है, इस बिहार को फिर से 90 के दशक में ले जाना चाहते हैं। क्योंकि नरेंद्र मोदी जी का इतना विकास हुआ है कि गांव, गरीब, किसान, जो नीचे पौधान पर बैठा हुआ व्यक्ति, उसका अब आंख खुल गया है, विकास के प्रति उनका अब रुचि जग गया है, नरेंद्र मोदी के प्रति उनका विश्वास बढ़ गया है। उनको लगता है कि हमारा बेटा कोई प्रधानमंत्री बना हुआ है, मेरे लिए कुछ सोच रहा है। इस चीज से ध्यान भटकाने के लिए कि जो 90 के दशक में लालू जी भूरा बाल साफ करो और जातीय उन्माद फैलाए थे, वह पुनः चाहते हैं नीतीश जी के साथ मिलके एक जातीय उन्माद हम फैला दें, बैकवर्ड फॉरवर्ड की राजनीति लावे, दलित महादलित की राजनीति शुरू करें उसने। अगर आप पिछड़ा की राजनीति शुरू करना चाहते हैं, लेकिन लालू जी या नीतीश बाबू को पता नहीं है कि अब का नौजवान अब मोबाइल देखता है, इंटरनेट से जुड़ गया है, देश विदेश की खबर आप देख रहा है। हम यहाँ बोल रहे हैं, हो सकता है बहुत लोग अगर लाइव कर रहे होंगे तो बहुत लोग सुन रहे होंगे एक एक चीज़ को, और कुछ ऐसा बोलेंगे तो सोशल मीडिया पर उसका कमेंट भी आएगा। अच्छा बोलेंगे तो कुछ लोग कहेंगे अच्छा बोले, कुछ लोग कहेंगे आपने गलत बोला, ये सब सोशल मीडिया पर कमेंट भी आ जाएगा। ये नौजवान अब पूरे बिहार का, पूरे देश का नौजवान अब जागरूक हो चुका है, तो उसके हित का ध्यान रखने वाला कौन सी पार्टी है, कौन सा नेता है, उसको भली भांति जानता है। तो इसलिए अब बिहार में जो चाहेंगे कि 90 के दशक वाला जातीय उन्माद से होने वाला नहीं है। अब यहां के सभी लोग जान चुके हैं कि नरेंद्र मोदी ही जी एक ऐसा व्यक्ति हैं जो सबके हित के लिए काम कर रहे हैं और देश के हित के लिए काम कर रहे हैं। और जहाँ तक लोहार जाति की बात है, कई लोग हमको मिले भी थे, हमसे भी मिले थे, दिल्ली भी मिले थे। अब ये बिहार सरकार का मामला है, कागज आएगा तो हम भी ऊपर स्तर तक या जहाँ भी हो उचित प्लेटफॉर्म पर इस बात को,
जानकारी जहां तक है कि इसमें केंद्र सरकार ने भी इसको हटा दिया है।
इस बारे में मुझे पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन कुछ प्रतिनिधि हमसे दिल्ली में मिले थे, हम ही से नहीं मिले थे, बहुत सारे सांसदों से मिले थे। और शायद कोई माननीय सांसद इसको लोकसभा में उठाए भी थे, हम थे उस दिन लोकसभा, ध्यान नहीं आ रहा है, कोई बिहार के ही सांसद थे शायद, शून्यकाल में इस मामला को उठाए भी थे। मेरे संज्ञान में, फिर आगे देखेंगे ये हमसे क्या हो सकता है, हम भी रखें।
2024 आने वाला है, उसमें क्या आपकी उम्मीदवारी होगी? अगर उम्मीदवारी होगी तो मुद्दा क्या होगा आपका, किन मुद्दों को लेकर के आप जनता के बीच में जाएंगे?
हमारा मुद्दा एक ही मुद्दा है, विकास का मुद्दा, सबका साथ सबका विकास, यही हमारा मुद्दा है, नरेंद्र मोदी जी का मुद्दा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी। तो ये थे स्थानीय मधुबनी लोकसभा क्षेत्र के सांसद Dr ashok yadav जी, जो हमारे चौपाल में आकर के आप लोगों से हमसे बात किए, आप लोगों को बताया कि किस तरह से जो राजनीतिक स्तर है, विपक्ष के बारे में सारे मुद्दों पर हमारी चर्चा हुई। तो बने रहे Madhubani news के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।